Hello friends, sona's creativity channel में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स, देखिए toran design का ये वाला पार्ट जो हमने आपके साथ शेयर किया था, इतना हमने आपको बना करके दिखा दिया है पफ वाला इसका, ठीक है। फ्लावर्स अभी हमने जो ये फ्लावर बनाना है ना, ये फ्लावर्स हमने इसमें बना करके दिखाना है, तो भी हमने वो नहीं शेयर किया है आपके साथ। चलिए इस वीडियो में शेयर करते हैं, देखते हैं कि किस तरीके से हम इस फ्लावर को यहाँ पे बनाएंगे। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ था स्टार्टिंग का, तो हम नौ फ्लावर्स बनाएंगे और उसके बाद से फिर नौ से आठ बनेंगी, आठ से सात बनेंगी, सात से छः, छः से पाँच करते हुए इस तरीके से घटा ले जाएंगे इसको, ठीक है। और सब में फ्लावर बनाते हुए जाएंगे। तो देखिए इसका ये वाला पार्ट अभी हमने स्टार्ट नहीं किया है, ये सेकेंड वाला पार्ट है इसका, फर्स्ट वाला पार्ट आपके साथ हम दिखाते हैं। ये देखिए इस तरीके से बनाते हुए जाना है हमें, ठीक है ना। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए इतना हमने बना लिया है इसमें। अब हम इसमें देखिए एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच छः सात है ना, सात बनाने हैं इसमें फ्लावर्स, ठीक है। नौ, नौ के बाद आठ, आठ के बाद सात, सात के बाद छः, इस तरीके से करके हमें ये कंप्लीट करना है। तो फ्लावर्स जैसे सेम जैसे हमने इसमें बनाया ना, सेम वही प्रोसेस है, वही वाला, तो हम इसमें बना करके आपको फिर दिखाते हैं, ठीक है। इसमें ज़्यादा बनेगा तो इसलिए इसमें थोड़ा कम बनेगा, तीन और चार सात बनाना है, इसमें नौ बनाना है, तो सात वाला हम बना करके आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से बनाएंगे। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और देखिए इसके फ्लावर्स को कैसे बनाएंगे फ्रेंड्स, बहुत ही ईजी वे में, ठीक है। ये देखिए, तो इसको बनाने के लिए हम ग्रीन कलर का थ्रेड लेंगे, ये देखिए इस तरीके से, और वही क्रोशिया जो हम यूज़ करते हैं वही हमारी क्रोशिया है जो हम हमेशा यूज़ करते हैं, ये देखिए। और उसके बाद से और टू प्लाई का ऊन हम हमेशा यूज़ करते हैं कोई भी मतलब प्रोजेक्ट बनाने में। तो ये देखिए यहाँ पे हम इस थ्रेड को जैसे आप बांधते हो वैसे बांधिएगा, हम इसमें गांठ लगा लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये देखिए इसमें हम गांठ लगा लेंगे इस तरीके से, ठीक है। इसको थोड़ा खींच लेंगे, धागा बहुत लंबा हो रहा था। और इसको खींचने के बाद फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें कि कैसा लगा कैसा नहीं। और जो चैनल पर नए होंगे ना, चैनल को प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लिया करिए और जो बेल नोटिफिकेशन उसको ऑन कर लीजिए, जिससे कि मेरी जब भी मैं नई नई वीडियोस डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। तो ये देखिए इस तरीके से पफ बना रहे थे हम, पफ बना लेते हैं, ठीक। जैसा कि हमने वो फ्लावर बना के दिखाया है आपको फ्रेंड्स, सेम वैसे ही बनेगा, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे आपको ये फ्लावर्स बना के दिखाया है toran की पट्टी में, सेम वैसे ही बनेगा, ज़रा सा भी अंतर नहीं है। तो देखिए दिखा दें आपको हम, इस तरीके से करने के बाद यहाँ पे ऐसे करेंगे इस तरीके से, ठीक है। फिर एक दो तीन चार, चार बनाएंगे और यहाँ पे स्लिप not से ऐसे ज्वाइन करेंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से बना लिया हमने। फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चेन लेंगे, है ना। और इस वाले में इसके बीचों बीच फिर यहाँ पे भी हम पफ बनाएंगे, तो इसको स्लिप not से ऐसे ज्वाइंट करेंगे इस तरीके से। चेन बनाएंगे तीन या चार जितना बनाना चाहें, और उसके बाद से फिर इसके बीचों बीच में डाल करके यहाँ से देखिए ऐसे पफ बना लेंगे, ठीक है। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, छः और सात, ठीक है ठीक है। तो सात बार हम ऐसे बनाएंगे और इसको ऐसे इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, चार, ठीक है। फिर इसमें डाल करके ऐसे स्लिप नॉट लगा करके इसको यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से दो बना लिया ना। फिर चेन लेंगे आठ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः, सात, आठ, आठ चेन लिया। और इसमें देखिए फ्रेंड्स फिर सेम वही प्रोसेस करना है। तो सारे जो पफ हमने बनाए हैं ना, सारे पफ बनाए हैं, सब में हम यूँ डाल करके ऐसे पफ में हम बना लेते हैं पफ, ठीक है। स्लिप नॉट लगा करके पहले आठ चेन लेंगे, ठीक है ना। आठ चेन ले करके देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ पे स्लिप नॉट लगाएंगे, ठीक है। इस तरीके से स्लिप नॉट लगा लेंगे और एक, दो, तीन चेन बना करके फिर यहाँ पे हम पफ बनाएंगे, एक, दो, तीन। तो इसी तरीके से हम पूरे पफ कंप्लीट करके आपको फिर दिखाते हैं कि फ्लावर हम कैसे बनाएंगे, ठीक है ना। तो इसको कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने इसको बना करके ये देखिए ग्रीन वाला लगा दिया है, ठीक है ना। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात बने हैं। अब सात फ्लावर बनेंगे। तो इसके लिए अब हम रेड वाला रोज़, रेड वाला कलर लेंगे वूल का। तो चलिए देखिए, ये देखिए, ठीक है, रेड वाला लगाएंगे और किस तरीके से लगाएंगे देखिए, बहुत ही इजी वे में इस तरीके से, जिस तरीके से हम फ्लावर आपको बनाना बताए हैं सेम वैसे ही बनेगा। जो इधर की चेन है ना, यहाँ पे ये देखिए, इसमें इसको डाल करके जो हम चेन पहले लेते हैं इसको डाल करके रेड वाले को, और यहाँ इसको भी ना फ्रेंड्स थोड़ा सा अलग है, क्योंकि धागे को हमें कहीं कहीं फ्लावर तो बनाने नहीं, सारा बनाना है, तो धागे को कट नहीं करना है, ठीक है ना। इतना ही बस अंतर इसमें कि हमें धागे को कट कहीं से नहीं करना है। तो यहाँ पे तीन या चार चेन ले लीजिए आप, उतना ही काफ़ी है क्योंकि फ्लावर बनाना है, पंखुड़ियाँ बनानी है, इतना ले लिया हमने। और यहाँ पे अब हमको डबल क्रोशिया बनाना है जी। देखिए यहाँ पे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन, चार, ठीक है, चार, पाँच, छः, एक, सात, ठीक है, सात बना लिया हमने ऐसे हैं। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे और स्लिप नॉट से यहाँ पे इसको ऐसे हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है, इस तरीके से देखिए। फिर नेक्स्ट वाले में फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, इस जगह पे यहाँ पे हम इसको इस तरीके से ज्वाइन करेंगे। यहाँ पे एक, दो, तीन चेन लेंगे और यहाँ पे हम यहाँ पे पंखुड़ी बनाना स्टार्ट करेंगे। तो दो हो गया, ठीक है, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है, छः हो गया और ये सात, सात बना दिया। अब हम यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और स्लिप नॉट लगा करके यहाँ पे, यहाँ पे हम स्लिप नॉट, नॉट लगा करके ऐसे धागे को खींच के ऐसे यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे थ्रेड को, ठीक है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे इस तरीके से डाल के यहाँ पे, यहाँ पे एक दो तीन चेन लेंगे और यहाँ भी हम बना लेते हैं, देखिए दो, ठीक है, तीन चार पाँच छः और एक सात, ठीक है, सात ये हमने बना लिया। एक दो तीन चार, ठीक है, चार बना लिया और ये चार या तीन बना लीजिए, स्लिप नॉट यहाँ पे लगा दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, बहुत लोग कमेंट्स करते हैं कि आप मतलब एक ही मतलब फुल वीडियो बना दीजिए toran का, तो हमारे पास उतना समय नहीं रहता है कि मैं पूरा एक दिन में toran design कंप्लीट कर सकूँ या फिर, और जो मैं शेयर करती हूँ स्टेप बाय स्टेप हर दिन आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आप भी थोड़ा-थोड़ा करके वो डिज़ाइन पूरा कंप्लीट आराम से बना सकें। मैं स्किप नहीं करती हूँ, पूरा स्टेप बाय स्टेप शेयर करती हूँ आप लोग इससे, ठीक है। तो उतना टाइम ही नहीं बचता है और इतना लंबा लंबा toran design होता है कि एक दिन में कंप्लीट कर पाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि आप उसका एक पार्ट कंप्लीट करेंगे या उसका सेकंड पार्ट कंप्लीट करेंगे नहीं हो पाता है। तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन तो एक, एक toran design में लग जाएगा आपको बनाने में। उसका एक पार्ट बनाइए, दो पार्ट बनाइए, अगर तीन बनाते हैं तीन बनाइए पार्ट, toran पट्टी की डिज़ाइन बनती है, फिर जाके ये कंप्लीट होता है फ्रेंड्स। तो उतना आसान नहीं हो पाता है कि जल्दी से हम सारा उसको बना करके कंप्लीट कर सकते हैं, इसलिए स्टेप बाय स्टेप हम पार्ट्स में इसको लेकर के आते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हमने बना लिया, ठीक है, चिन्ह बनाया आठ। और फिर नेक्स्ट यहाँ पे डाल करके इस वाले में जैसे कि यहाँ पे इस, इसको स्लिप नॉट से ज्वाइन करेंगे, ठीक है, यहाँ पे स्लिप नॉट से ऐसे ज्वाइन करेंगे इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे फिर तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और फिर पंखुड़ी बना लेंगे जिस तरीके से हमने इसमें बनाई थी, ठीक है। तो इस तरीके से बनाएंगे पंखुड़ी, देखिए एक है ना, दो तीन, तीन और यहाँ पे देखिए चार पाँच, ठीक है, पाँच बनाया ना, एक और बना लेते हैं छः। और फिर देखिए यहाँ ऊपर से यहाँ पे एक दो तीन, तीन या फिर चार जितना आप चेन लें ऐसे ले लिया। यहाँ पे देखिए यहाँ पे ज्वाइन किया और इसको यहाँ पे लगा करके ऐसे, ठीक है। यहाँ भी तीन चेन ले लीजिए और इसी तरीके से पंखुड़ियाँ हम बनाते हुए चले जाएंगे फ्रेंड्स। तो जैसे हमने इसको बनाया सेम वैसे ही सारा बना करके फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है ना। जिस तरीके से इसको बनाया ना उसी तरीके से और सब बना करके फिर आपको दिखाते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने बना करके इसकी थर्ड रो भी कंप्लीट कर ली। देखिए ये फर्स्ट रो, सेकेंड, थर्ड, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात फ्लावर भी बना लिए हमने। अब सात के बाद छः, छः के बाद पाँच, पाँच के बाद चार, तीन दो एक, इस तरीके से करके घटते हुए ये एक ऐसे वी शेप में बना लेंगे इसको, ठीक है। एक ये पार्ट बनाएंगे फ्रेंड्स। देखिए अब इस तरीके से आप बनाते जाइएगा। अब मैं इसको पूरा कंप्लीट करके फिर दिखाऊंगी आपको, ठीक है। फिर बीच में इसका एक पार्ट बनेगा और ये देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ फ्लावर्स का ये है। तो इस तरीके से देखिए, और लास्ट में जो हम है ना इतना ये बड़ा वाला फ्लावर बनाएंगे। देखिए थोड़ा सा हमने यूनिक सा डिज़ाइन कर दिया है इसको, इतना बड़ा बनाएंगे, ठीक है। आप इसमें चाहें तो मोती को स्टिच कर देंगे तो लुक इसका और बढ़ जाएगा फ्रेंड्स। तो अगर आप मोती लगाना चाहें तो मोती भी लगा सकते हैं, लेकिन अभी हम मोती नहीं लगाएंगे, अभी इसको हम कंप्लीट करेंगे। ये देखिए अभी इसको हमें कंप्लीट करना है। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स ये देखिए एक इस साइड से और इस साइड से घटते हुए दोनों साइड से चला जाएगा और जाके फिर लास्ट में इसको हम वन पे कंप्लीट करके उतार देंगे, ठीक है। वन रखेंगे, वहाँ पे एक फ्लावर बना देंगे दो के बाद, तो ये कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से बनाते चले जाएंगे हम। इसके थ्री पार्ट्स हमने किए हैं फ्रेंड्स। देखिए आप, एक ये पार्ट हो गया, एक बीच में पार्ट हो गया और एक ये साइड में हो गया, ठीक है। तो बहुत ही इजी है। देखिए हमने स्टेप बाय स्टेप आपके साथ सारा शेयर कर दिया है। इसको देख करके, इस वीडियो को देख करके आप आसानी से फ्लावर भी बना सकते हैं। और मैंने पफ भी बना बता दिया है, पफ किस तरीके से बनाएंगे फ्रेंड्स, तो सब कुछ हमने आपको बता दिया है। आप वहाँ से चैनल पे जा कर के वीडियो इसकी अपलोड है, वहाँ से इसकी फर्स्ट मतलब वीडियो देख लीजिए, वहाँ से आपको मिल जाएगा कुछ। और ये हम जो आज अपलोड करेंगे इस वाली वीडियो में मिल जाएगा आपको टोटल। तो इस तरीके से हमने पूरा ये toran design कंप्लीट करना है, बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल वे में फ्रेंड्स। तो बस आज की वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही, क्योंकि आपको मैंने सारा बता दिया है। अब मैं इसको पूरा कंप्लीट करके ही दिखाऊंगी आपको, ठीक है ना, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है फ्रेंड्स, फिर टाइम ज़्यादा लगता है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसको बना दिया है। ये देखिए इस तरीके से कितना खूबसूरत लग रहा है, ये फ्लावर्स लग रहा है केवल बिछे हुए हैं। आप चाहें तो किसी और कलर का भी toran design बना सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। येलो में बना लीजिए, ब्लू में बना लीजिए, फ्लावर्स येलो से कर, मतलब किसी भी कलर का बनाइए, बहुत ही प्यारा ये toran design बन करके कंप्लीट होने वाला है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, और पूरा toran कंप्लीट हो जाएगा तो आपके साथ इसकी फुल वीडियो शेयर करेंगे। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ नया लेकर। Thank you and thanks for watching. Bye bye.